हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम guys, this is Neha. Welcome all of you in the new reaction video. Hope so आप सभी के सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं आ गई हूँ एक नई reaction वीडियो लेके आप सबके लिए। ये वीडियो एक रिक्वेस्टेड वीडियो होने वाली है। वीडियो का टाइटल है कि ek yahoodi ka मुसलमानों को चैलेंज। तो पता नहीं क्या उन्होंने चैलेंज दिया है, लेकिन थंबनेल को देखे तो बहुत अट्रैक्टिव सी वीडियो लग रही है कि क्या चैलेंज दिया है एंड मतलब कैसे वो पूरा किया है। तो पता नहीं ये चीज़ क्या है, वो तो वीडियो को हम जब जाके देखेंगे तभी पता चलेगा। सो देखते हैं। उससे पहले जिसने सब्सक्राइब नहीं करा है वो तो सब्सक्राइब करो एंड अपनी रिक्वेस्ट मुझे आप ऐसे ही बताते रहा करो। आपकी रिक्वेस्ट वन बाय वन सभी की पूरी होगी, ऐसा नहीं है कि मैं एक ही करनी तो बाकी की नहीं करूँगी, सभी की रिक्वेस्ट पूरी हो जाएगी। बस आप लोग मेरे साथ हमेशा ऐसे ही बने रहो, बीच बीच में छोड़ के मत जाया करो वीडियोज़ को। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखा करो ताकि मुझे आपका जो है सपोर्ट पूरी तरह से मिल सके। तो आज हम देखते हैं कि ये वीडियो क्या कहती है, क्या इस वीडियो के बारे में आज हम समझ पाते हैं, है ना। बाकी और कुछ तो खास है नहीं मेरे पास आज कहने के लिए। सो चलो फिर हम पहले वीडियो देख लेते हैं, उसके बाद ही बाकी बातें करते हैं। So let's play the video.
अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं अली रज़ा और आप देख रहे हैं AR knowledge. नाज़रीन इकराम, हर दौर में ही इस्लाम के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ साजिशें और मुसलमानों को इस्लामी तालीम से दूर करने की नाकाम कोशिशें होती रही हैं, जिसमें एक अहम किरदार ईसाइयों और यहूदियों का भी रहा है। जहाँ ये लोग इस्लाम को नुकसान पहुँचाने की कोशिशों में लगे रहे, वहीं अल्लाह ताला के कुछ बरगुज़ीदा और ज़हानत से मामूर बंदे ऐसे भी गुज़रे जिन्होंने न सिर्फ अपनी शख्सियत से कुफ़ार पर रौब व दबदबा रखा, बल्कि अपनी ज़हानत से भी हर मौके पर उन्हें ज़लील व रुसवा किया। ऐसा ही नाज़रीन एक वाक़या तब पेश आया जब यहूदियों ने एक साजिश के ज़रिए मुसलमानों को नज़रियाती तौर पर कमज़ोर करने के लिए एक यहूदी आलिम को 3 सवालात देकर भेजा। नाज़रीन, पहला सवाल ये था कि अगर अल्लाह है तो उससे पहले क्या था, और दूसरा सवाल ये किया गया अगर अल्लाह मौजूद है तो उसका रुख किस तरफ है, और तीसरा सवाल उसने ये करना था कि अल्लाह इस वक्त क्या कर रहा है। लेकिन उस वक्त जब बड़े बड़े उलमा कश्मकश में मुब्तला थे, तो फिर अल्लाह ताला ने सिर्फ एक 11 साल के बच्चे के ज़रिए उस शख्स को कैसे ज़लील और रुसवा करके रख दिया। ख़वातीन हज़रात, हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जानते थे कि आने वाले ज़मानों में ये फ़ितना ज़रूर सर उठाएगा। चुनांचे सही मुस्लिम में ये हदीस मौजूद है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हमेशा ही लोग एक दूसरे से सवाल करते रहेंगे हत्ता कि ये कहा जाएगा कि फ़लाँ चीज़ अल्लाह ताला ने पैदा फरमाई है तो अल्लाह ताला को किसने पैदा किया। तो जो शख्स ऐसा सवाल पाए तो वो ये कहे कि मैं अल्लाह ताला पर ईमान लाया।
ख़वातीन हज़रात, ये तारीख़ी वाक़िया और इस्लाम के ख़िलाफ़ उठने वाला ये फ़ितना अब्दुल मलिक बिन मरवान के दौर का है, जब बगदाद को इल्म हिकमत का घर समझा जाता था और दुश्मनान इस्लाम यहूदियों ने आलम इस्लाम को नज़रियाती तौर पर कमज़ोर करने के लिए बज़ाहिर लाजवाब कर देने वाले 3 सवालात देकर एक ऐसे आदमी को भेजा जो आला तबक़े तक रसाई और बेहतरीन बोलने वाली आवाज़ की शख्सियत का हामिल था। उसने सबसे पहले बगदाद में आकर एक ऐसी बड़ी मसाजिद का इंतखाब किया जहां उसे ज़्यादा से ज़्यादा सामईन मिल सकते थे। फिर उसने वक्तन फ़वक्तन लोगों के सामने अपने सवालात रखना शुरू कर दिए कि खुदा से पहले क्या था, जिसका जवाब ना तो आम आदमी बल्कि आइम्मा मसाजिद जो बाखूबी दीनी तालीम से आगाह होते थे वो भी ना दे सके। इसके अलावा इसने मुख्तलिफ मसाजिद में जाकर ये फितना फैलाना शुरू कर दिया और हर किसी को अपने सवाल से लाजवाब करता गया। इस दौरान इस साजिशी और चनाक यहूदी की शोहरत दरबार शाही तक भी पहुंच चुकी थी। इसने दर्जा ब दर्जा आगे बढ़ते हुए दरबार खिलाफत तक भी रसाई हासिल कर ली और शाही उलमाए दीन को चैलेंज करते हुए इसने अपने सवाल रखा, लेकिन बदकिस्मती से कोई आलिम दीन इसके सामने लब कुशाई ना कर सका। खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान जो कि ख़ुद एक बहुत बड़े आलिम दीन थे, उनको इस वाक़ये से बहुत रंज हुआ। चुनांचे खलीफा ने उस यहूदी को दरबार खिलाफत में बतौर शाही मेहमान ठहरने की इजाज़त दी और कहा कि तुम्हारे इस क़याम के दौरान तुम्हारे इन तीनों सवालों के जवाब एक नौजवान देगा। और नाज़रीन, वो नौजवान कोई और नहीं बल्कि इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की मुबारक शख्सियत थी। चुनांचे इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह को दरबार में बुलाया गया और उन्होंने आते ही फरमाया कि मैं इन तीनों सवालों के जवाब दूंगा।
ओ
यहूदी मन ही मन में सोच रहा था कि ये नौजवान इन सवालों के जवाब क्या देगा जो बड़े बड़े आलिम ना दे सके। चुनांचे उस यहूदी आलिम ने बड़े रौब और दबदबे के साथ अपना पहला सवाल किया कि अगर अल्लाह एक है तो उससे पहले क्या था।
क्या था?
अभी वो इतना ही कह पाया था कि इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह ने उसे रोकते हुए कहा कि तुम सवाल करने वाले हो और मैं जवाब देने वाला, यानी तुम मांगने वाले हो जबकि मैं अता करने वाला।
यस,
आपने खलीफा से दरख्वास्त की कि देने वाले के मनसब का लिहाज रखते हुए मेरी नशिस्त को इसके साथ बदलने का हुक्म दे। खलीफा ने न सिर्फ खुश होकर उस यहूदी आलिम को आम दरबारियों में जाकर बैठने का हुक्म दिया और आपको उसकी नशिस्त सौंप दी। चुनांचे सवाल और जवाब का सिलसिला फिर से शुरू हुआ और उस यहूदी आलिम ने दोबारा पूछा कि मुझे बताया जाए कि खुदा से पहले क्या था। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह ने इंतहाई इत्मीनान से फरमाया कि गिनती शुमार करो, जिस पर उस यहूदी आलिम ने गिनती गिनना शुरू कर दी। आपने उसे टोका और फरमाया सही से शुमार करो। उसने दोबारा गिनती गिनना शुरू कर दी, लेकिन फिर दुरुस्ती का हुक्म दिया, जिस पर उन्होंने उकता कर कहा और किस तरह शुमार करूं? आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि एक से पहले शुमार करो। उसने कहा कि एक से पहले तो कुछ भी नहीं होता। तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि बस जान लो अल्लाह एक है, उससे पहले कोई नहीं।
खलीफा ने दूसरा सवाल करने का हुक्म दिया। चुनांचे उस यहूदी ने अपना दूसरा सवाल पूछा कि अगर अल्लाह मौजूद है तो उसका रुख किस तरफ है। आपने चंद घड़ी तवक्को फरमाई और हुक्म किया कि शमा लाई जाए, जिसको जलाने के बाद आपने उस यहूदी से पूछा कि इस रोशनी का रुख किस तरफ है, जिसके जवाब में उसने बड़े कमज़ोरी भरे लहजे में कहा कि ये मुमकिन नहीं। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो ज़मीनों और आसमानों का नूर है, उसके रुख का तय्युन भी मुमकिन नहीं। इस सवाल के जवाब के बाद नाज़रीन यहूदी अंदर से टूट चुका था। चुनांचे उसने अपने बेदिली भरे लहजे में अपना तीसरा सवाल किया कि अल्लाह इस वक्त क्या कर रहा है। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह ने मुस्कुरा कर कहा कि वो एक नौजवान के ज़रिए एक यहूदी आलिम को ज़लील व रुसवा कर रहा है। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के इन जवाबों के बाद तमाम दरबारियों के चेहरे खुशी से चमक उठे और ये फितना हमेशा हमेशा के लिए खामोश हो गया।
ओह my God,
नाज़रीन कराम, इसी के साथ आज की हमारी वीडियो का इख्तिताम होता है।
हमारी वीडियो भी यहीं पे ख़त्म होती है विद अ स्माइल, क्योंकि उन्होंने क्वेश्चन करे एंड एक नौजवान ने उसके आंसर दिए, जो आंसर बड़े बड़े लोग, राजा, कोई भी नहीं दे सका, वो एक नौजवान ने उसके आंसर दे दिए है ना। तो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग थे, मैं इनकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ करूँगी। क्वेश्चन बहुत सही थे, मतलब है ना, पूछे थे कि अगर जस्ट क्वेश्चंस की बात करें कि क्या क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं, तो बहुत अच्छे उन्होंने क्वेश्चन लेके आए थे एंड उनका जवाब भी बहुत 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 सुपर्बली उन्होंने दिया है कि अल्लाह थे तो उससे पहले कौन थे। उन्होंने कहा कि एक से पहले क्या था तो कुछ नहीं, then उसका आंसर, then वो अगर हैं तो उनका रुख कहाँ है, तो उन्होंने कहा कि एक वो दिया लेके आओ, उसकी उसकी जो रोशनी है वो कहाँ तक है, कहते हैं नामुमकिन है, तो उन्होंने कहा कि ये भी नामुमकिन है। और उन्होंने कहा कि बताओ अगर अल्लाह है तो कहाँ है ना, तो उन्होंने कहा कि वो हैं, वो एक मेरे मतलब एक छोटे नौजवान में, मुसलमान में जो है, एंड वो एक यहूदी को आंसर दे रहे हैं, मतलब उनका मतलब ये था कि वो हर किसी में है, हर किसी में समाये हुए हैं। तो ये आंसर थे एंड आंसर बहुत अच्छे थे, बहुत ही अच्छे थे उन्होंने आंसर दिए, तो बहुत सही ये वीडियो थी। बाकी आप बताना अपना कि आपको जो है वीडियो कैसी लगी है। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो का आपको लाइक एंड शेयर करना तो बनता ही बनता है ना। अगर मैं आपकी रिक्वेस्ट पूरी कर रही हूँ तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि आप मेरी भी रिक्वेस्ट पूरी करो। मेरी रिक्वेस्ट यही होती है कि वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखा करो एंड सारे के सारे वीडियोस देखा करो। मैं दिन में 2 वीडियोस तो इस्लामिक की डालती ही डालती हूँ, वो आप लोग मिस बहुत करते हो, बहुत कम लोग देखते हो ना, तो वो देखा करो। बाकी ऐसे ही अगर प्यार दिखाते रहे तो मैं वीडियोस कंटिन्यू करती रहूँगी, अदरवाइज़ देखते हैं फिर, है ना, क्योंकि आपको पता ही है। सो गाइज़ ये था reaction and I hope so कि आपको reaction पसंद आया होगा। अगर आया होगा सो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। So bye bye everyone.